हेलो एवरिवन मैं दीपा आपका स्वागत करती हूँ अपने चनल बागबगीचा पैशन और क्रियेशन में जहां हम बात करते हैं पेड़ पोधों की और किसी क्रियेटिविटी की अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं और मेरे चैनल पर नए है तो जल्दी से मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लिख रहा हूँ तो आप उसे मिस्स ना करें आज का यह स्पेशल वीडियो यह मेरे बात्रूम के रिणेरेशन का और उसके मेक ओवर का है व्लोग को बिलकुल भी स्किप ना करें और एंड तक पूरा देखें तो चलिए स्टार्ट करते हैं जब आपको मैंने किचन का रिणेरेशन दिखाया था अपना किचन का मेक तो चलिए इसी के लिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले तो प्लामर को बुलाया गया और उसने वह टौलेट सीट वगरा हटाई साथ ही जो वास्वेशन वाला एरिया था वह क्लीन किया यहां पर यह स्लैप थी उसको तोड़ना था क्योंकि इसकी वैसे बहु ही है जिस पर जंग लग जाता है और टाइम के साथ वो खराब हो जाती है तो उसके लिए भी नई फिटिंग कराने थी तो इसलिए प्लंबर को पहले बुलाया गया और वह यहां पर हेल्प करेगा तो सबसे पहले जो मजदूर बहिया है वो सारी टाइल सटा देंगे ताकि जो इंटर्नल काम होगा उसके बाद ही होगा और यहां पर मैंने और मेरी हजबन ने इस तरह की टाइल सेलेक्ट करी है आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रू बताएगा कि यह वाला सेलेक्शन आपको कैसा लगा सामने कि जो दिवार है वो बहुत लाइट शेड में है और मार्बल जैसे डिजाइन है और जो साइड की तीन दिवारे होंगी आपने सामने की वह ठोड़ी डारकिश में है चोकलेटी टाइप सा उसका कलर है और ये थोड़ा सा अलग लूग होगा कि एक दिवार थोड़ी से लाइट होगी और तीन दिवारे डार्क होंगी तो ज़रूर बताएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको हो यह कैसा लगा और अभी सर्द्डियों के दिन हैं तो हम樣com काम इस एक दिन बहुत छोटे होतें दूसरा कोई भी काम करा देस्टोज़ासा घर में गण्दगी तो हुति ही तो उस वज़े से तोड़ा सा घर बहुत थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा भंदगनदा हो गया है किचन का का काम भी चल रहा था जोनों का मां בצ बांदा चल रहे थे लेकिन के सफाई हो जाएगी अटमरकर की सच्छे सरी निछी की साइट से हो गई है तो श्रीज सोचाए क्या है की टोड़ी टायल dynasty इंश कराते हैं कैसे स्रीज लेने देखते हैं कि कैसे क्या समर्ण में आता है क्या क्या चीज़े पर चेस करेंगे कुछ समर्ण में आता भी है कि नहीं आता है तो चलिए माके चलते हैं और यहां पर हम आ गए हैं एक शॉप में जो हमें थोड़ी सी ठीक लगी और उसके बाद सबसे पहले हम लोग वैनेटी सोच रहे हैं कि एक बातरूम के लिए एक वैनेटी ले ले जिसके साथ ही वोस्वेशन अटैश्ट होता है तो अभी देखते हैं कि क्या चीज़े पसंद आती हैं मिरर भी परचेस करना है और भी सारी कई सारी एसेसरी लेनी है टावल स्टैंड भी लेना है तो चलिए देखते हैं आप इस आसल बने रहेगा कि क्या क्या परचेस करते हैं अजया प्रचेस करते हैं और यहां पर वाश्रूम का जो फ्लोर का टाइल्स है वो भी लग चुका है और यह सेलेक्शन मेरे हजबन की पसंद का है क्योंकि उनको इसी तरह की टाइल्स पसंद थी पहले मैंने बोला था कि वो रफ टाइल्स सलेक्ट करें लेकिन उनने बोला कि ये रफ भी है और शाईनी भी है साथ में नल भी लग गया है और बात करूं इसकी तो शावर भी लग गया है दोनों चीजे लग गई है और एक ही टैप से दोनों सारे काम हो जाते हैं और अब सारा काम हो चुका हैट पूरी लग चुकी है स्केटिंग हो चुकी है फ्रो टायल लग लग चुकी है और सारा काम पूरा होने के बाद हम लोगों अब पलमब भहा को वापस बुलाए है अब वह सारे चिजे अरेंज करेंगे जैसे टॉलर लगाएंगे साथी वैनेटी को adjust करेंगे उसके according लगाएंगे फिटिंग करेंगे तो इसलिए उनको अभी बुला लिया गया है क्योंकि काम लगभर लगभर finishing का तो खतम हो ही चुका है सिर्फ अभी यह plumbing वाला काम बचता है यह सारी fitting हो जाएगी तो उसके बाद यह complete हो जाएगा तो मैं आपको यहां फाइनल दिखा देती हूं कि कैसा बना है लाइटिंग हो गया दो दो लाइट लगाई है यहां पर साइड में गिजर हो गया है पहले भी यहीं पर था और मिरर करेंशन भी यहीं से गया है सब कुछ फाइनल है आपको फाइनल लु अब और जो वेनडी मैंने पचेस की है यह बहुत ही स्पीचियस है इसमें जो स्टाइड जो सारा समान है वह बाट रॉम से रिलेटेड है सारा समान मेरे रहीं स्पीच बहुत है इसमें इसमें नहीं है पीस भी धिखाया था होग walnut हुआ है मैरी जो देखने में बहुत ऑटर्ट्रक्टिव लगता है बहुत ही अच्छा लगता है तो इस Daha से चोड़ी अगर पसंद आया है तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रैंस को शेयर भी कर सकते हैं, कमर सेक्षिन में ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसा लगा, और आप मुझे सोचल मीडिया पर भी ज़रूर फोलो कर लीजेगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रेप्शन ब झाल मैं जब कर लाइक